ब्रह्म मुहूर्त ध्यान उपरांत सत्संग। आदिगुरु शंकराचार्य जी द्वारा रचित आत्मबोध श्लोक नंबर बयालीस। ये श्लोक अपने आप में एक बड़ा अद्भुत संदेश देकर के आगे बढ़ता है। एवं आत्मा अरणव ध्यान मथने सततम कृते। उदिता अवगति ज्वाला सर्वा अज्ञान ईंधनम दहेत। एवं आत्मा अरणव। आत्मा अरणि मंथन का उल्लेख है। प्राचीन काल में लकड़ियों को, दो लकड़ियों को लेकर के और मथते थे। लकड़ियों में फ्रिक्शन होता था, घर्षण, तो अग्नि उत्पन्न होती थी। उसे अरणि मंथन कहा जाता है। अरणि शब्द के अनेक अर्थ हैं, पर एक अर्थ लकड़ी भी है। ये तो अनेक अर्थ हैं अरणि के। <clears throat> आत्मा को अरणि बना करके और ध्यान द्वारा मथना है उसको। मुझे यहाँ ब्रह्मर्षि देवरहा बाबा जी की बात याद आ रही है। उनकी रिकॉर्डिंग्स में मैंने सुना है। वो आने वाले हर जीव को कहा करते थे, राम नाम की रस्सी को अपने हृदय पर घिसो, राम नाम की रस्सी को हृदय पर घिसो, अग्नि उत्पन्न हो, ईश्वर प्राप्ति की अग्नि उत्पन्न हो। तो ये बात बहुत सामान्य रूप से वो कहा करते थे और ये भाव विशुद्ध रूप से इस बात को सिद्ध करता है कि अरणि मंथन की प्रक्रिया की भांति ये ध्यान के द्वारा, ध्यान किसका? यहाँ उल्लेख केवल उस ध्यान का नहीं है जो हम सामान्यतः करते हैं। जो हम सामान्यतः करते हैं तो ये भी वही, भिन्न नहीं है, पर फिर भी आत्मबोध का उल्लेख है तो विशेष उसका, उसकी बात करेंगे कि मैं नित्य बुद्ध, नित्य शुद्ध, नित्य मुक्त, निर्विकार, निर्लिप्त, निर्गुण आत्मा, अनंत क्षमताओं से पूरित, अनंत, ब्रह्म, अयमात्मा ब्रह्म, ये भाव बार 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 दोहराने से अरणि मंथन का उल्लेख इसलिए है क्योंकि अरणि मंथन के अंतर्गत ना केवल बार बार घर्षण है, अपितु साथ साथ कोई समय की सीमा नहीं है इसमें। अरणि मंथन में आपको नहीं मालूम कि अग्नि का प्रज्वलन दो मिनट में या पाँच मिनट में या दस मिनट में होगा। जब तक नहीं होगा तब तक दो व्यक्ति जुट जाते हैं, एक लकड़ी को ऊपर से दबाता है और दूसरा उस लकड़ी को नीचे वाली लकड़ी के साथ घुमाता है। अतः इसके उल्लेख कईयों ने ये दिए कि अपने ध्यान के द्वारा अपने इस वर्तमान अस्तित्व को, जो बाहरी अस्तित्व है, जिसमें मन बुद्धि चित्त अहंकार है, इसे अपने गहरे अंतःकरण की लकड़ी के साथ ध्यान द्वारा मथो तो अग्नि प्रकट होगी। अलग अलग व्याख्याएँ हैं, पर भाव एक ही है कि इस प्रकार के सतत निरंतर स्मरण से मनुष्य उस अरणि मंथन की प्रक्रिया को अपने भीतर घटाता है, जिससे अग्नि प्रज्वलित होती है। क्यों? उदिता अवगति ज्वाला, क्योंकि उससे जागृत होगी वो है ज्वाला, जिसमें जिसमें सर्व अज्ञान ईंधनम दहेत, समस्त अज्ञान, समस्त अज्ञान जो भी वर्तमान में मुझे अभी अज्ञान है, मैं अपने आप को शरीर मानता हूं, मैं अपने आप को बस इतना ही मानता हूं जितना मैं सीमित सा हूं। है भी ठीक, इसमें गलत भी नहीं है, पर यह है भी अज्ञान सिद्धों के अनुसार। तो इस अज्ञान को मुझे ईंधन की तरह जला देना है। दहेत माने जलाना, ईंधन माने फ्यूल। जैसे लकड़ी अग्नि में डालो जल जाती है, उसी प्रकार अज्ञान को यहाँ ईंधन कहा, फ्यूल। अज्ञान रूपी ईंधन जल जाएगा अग्नि में जब आत्मा रूपी आत्मबोध का बार बार स्मरण करेंगे, अरणि मंथन की तरह ध्यान के ध्यान द्वारा बार बार स्मरण करते हुए, अपने आप को याद दिलाते हुए, बार बार अपने आप से कहते हुए, बार बार कहते हुए, एक प्रकार से ये निधि ध्यासनम के लिए कहा गया। याद है? श्रवणम मननम निधि ध्यासनम, ज्ञान का श्रवण, फिर मनन, फिर निधि ध्यासनम। उसको अपने भीतर घटाना है। अब ज्ञान को सुन करके अपने भीतर घटाने की चेष्टा करनी है, और घटाते घटाते जीव फिर हो जाता है। क्यों हो जाता है? क्या केवल इस प्रकार के रटने से ही हो जाएगा?
नहीं, बात रटने की नहीं है। बात यह है कि इस प्रकार का ज्ञान तो, तो रटाए रटा भी नहीं जा सकता, रटाए रटा भी नहीं जा सकता। और इस प्रकार के ज्ञान को अगर अपने भीतर बार बार हम दोहराते हैं भावपूर्वक, तो हमारे जीवन की प्राथमिकताएं बदलेंगी, अचिंत्य चिंतनम पर प्रश्न खड़े होंगे। प्राथमिकताएं, प्रायोरिटीज के विषय में हम अपना स्वमूल्यांकन, ऑडिट करेंगे और वो प्रक्रिया आरंभ हो जाएगी आत्म परिष्कार की। होना तो वहीं से है, आत्म परिष्कार के अलावा और कैसे होगा भाई, नहीं हो सकता। पर उस आत्म परिष्कार को संभव कराने में यह अरणि मंथन की प्रक्रिया, आत्मबोध रूपी ज्ञान को बार बार स्मरण करना, उसको भीतर घटाने की चेष्टा करने से वो प्रक्रिया आरंभ हो जाती है। अतः अज्ञान रूपी ईंधन को भस्म करने का कार्य यहाँ आदिगुरु शंकराचार्य जी के द्वारा बताया गया कि इससे समूचा ईंधन रूपी अज्ञान भस्म हो जाता है। ओम ही सत्य है, ओम ही सत्य है, ओम ही सत्य है।